हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सभी लोग आज के इस नए वीडियो में आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो कहा जाता है कि इंडिया में आधे से जादे जितने भी न्यूस चैनल है वो सब गोदी मीडिया है यानि कि मोदी के इसारू में चलने वाले इनसे हटकर भी एक न्यूज चैनल है जिसका नाम है एंडी टीवी जिसके फाउंडर प्रणुर रॉय और राधिकारो हैं जिनकी एंडी टीवी में इस्टेख 32% की है अब मैं आपको ये सब क्यों बता रहा हूँ आए मैं आपको समझाता हूँ माल लीजे मैं कोई एक पॉइंट A हूँ और मैं पॉइंट B से लोन लेता हूँ अब जो कोई पॉइंट B है वो पॉइंट C से लोन लेता है मुझे लोन देने के लिए या फिर कह सकते है कि पैसे ल सबानी की कंपनी रिलाइंस है बी वी पी सीयल है और ए आर पी आर है यानि की राधिकारोय प्रनारोय दोस्तों आर आर पी आर ने एंडी टीवी की 29% इस्टेक लिए थी और आर आर पी आर ने वी पी सीयल से लोन लिया था कि आप जब भी चाहो लोन को इस टेक में कर सकते हो यानि की अब बी पी सीयल और गुर्प को ट्रांसफर हो गया है इसी लिए 29% अब अडानी गुर्प ने कर लिया है दोस्तो अडाने ग्रूप ने ये भी कहा है कि हम ओपन मार्केट में ये एलान करते हैं कि 26% और कोई भी अगर हमें बेशना चाहे तो बेश सकता है दोस्तो इसी कारण बस मैं गह रहा था कि ना फाउंडर को पता है ना डायरेक्टर को पता है ना किसी जर्नलिस्ट को पता है ना ही मानेजमेंट को पता है और एंडी टीवी बिग भी गया दोस्तो इस बहुत हैरानी की बात है क्योंकि अच्छे चीजें बहुत जल्दी या तो बिग जाती है या तो खतम हो जाती है दोस्तों एंडी टीवी एक मात्र ऐसा न्यूज चैनल था जो गोधी रखतिया में नहीं आता था यानि की वह हिंन्दू, मुसलीम और भड़गाउ दंगो में नहीं आता था दोस्तो बात यहां तक आ जाती है कि जो अधानी है वह भी गुझरात से है और हमाले पी-म मौधी भी गुझरात से है दोस्तो आसान भाजा में कहा जाए तो दोनों के चार्जेस रहेंगे वो हटवा देंगे आपका जो भी काम रहेगा वो हम डालेंगे आप चिंता मत करिएगा वही चीज दोस्तों यहां पर भी लागू हो रहा है दोस्तों अभी भी राधिका रॉय और प्रणा रॉय को मिलाकर 32% का इस्टेक अगर अगर अगया तो फिर पू सताते हुए आ रही है दोस्तों 9 November 2016 को NDTV पूरी एक दिन के लिए क्लोज हुआ था बाइदा मिनिस्ट्री और और रॉय फैमिली के उपर इंकम टैस की निजर हमेशा से ही रहती आई है और मोधी सरकार के बाद ही ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों ऐसे बहुत सारे कारण है जो म सबस्क्राइब